नमस्कार मैं प्रिये रंजन और डिस्कस करेंगे जियो फाइनेंशियल स्टॉक के बारे में जियो ने पास्ट वन येर में 45 परसेंट तक के रिटर्ण्स दिये और उसके बाद पास्ट वन मुन्थ से देखें तो स्टॉक एक कंसोलिडेट फॉर्म में हैं आज जियो फाइनेंशियल सर्विस लगबग 1.3% की तेजी और रिलाइंस लगबग 3% की तेजी पे टेड कर रहा है और इन दोनों के तेजी के कारण क्या रहा है कि जियो ने अपने टेरिफ के प्राइस को हाइक करा है लगबग 10-25% के आसपास का और यही कारण है जो निगेटिव ही दिख रहा है और अपडेट में देखेंगे तो बीटा एप कंपनी ने एक यूजर फ्रेंडली इंटरफेस लॉंच करे थे जहां बिल सेटल्मेंट, यूपी आइट्रांजेक्शन, इंसोरेंस एडवाइजरी वेगरा के सर्विसेस को आप इनेबल कर पाए यहां FNO inclusion बाली एक news दिख रही है कि जो में टो शेयर इन निफ्टी, how new FNO inclusion rule में influence next index, यह common खबर रही, लेकिन जो आज का volume है 2 करोर के आजपास का है और technical trend, अभी भी इस stock का technical trend ऐसा नहीं है कि यह strong है, यहां से एक trend line है जिसको continuous stock follow कर रही है और breakdown कर रही है, lower side के यह, यह जो technical trend इस समय है, यह lower low, lower high का trend है और ऐसे में minimum यह वाला जो resistance है, यानि 368 के उपर की closing जब तक नहीं दे, daily time frame पे long trade नहीं initiate करेंगे, एक बार 368 के level को breakout किया, तो 392, 440 और 600 तक के levels लेंगे, weakness इस stock में अगर देखा जाए तो 336 के नीचे ही है, इस समय यह positive consolidated form में है, ना कि negative consolidated form मे लेकिन बरी तेजी के लिए 368 के उपर का closing काफ़ी important है,